Hey guys, welcome back. तो गाइस हम लोग जैसे कि अपना image CRUD जो कंप्लीट कर रहे थे, तो गाइस इसमें अभी हम लोग जो थर्ड पार्ट में आए हैं कि हम लोग चेक कर रहे हैं that it should accept only image, तो सिर्फ इसको image ही एक्सेप्ट करना है, तो उसका कुछ वैलिडेशन करते हैं, ठीक है। तो गाइस इसमें हम लोग को बहुत टाइप से ऑफ वैलिडेशंस भी है जो कि HTML से दिया जाता है और जो कि php से भी दिया जाता है, ठीक है। तो गाइस हम लोग कुछ मेथड्स मैंने रखा है उसके लिए सॉल्व करने के लिए। तो गाइस फर्स्ट हम लोग अपना ये रिलोड करता हूँ और अपने कोड पे चलते हैं। तो ये रहा हमारा create dot P H P file और ये हमारा फॉर्म है, ठीक है, सिंपल फॉर्म, और इसमें दिया गया है स्टूडेंट image. तो ये स्टूडेंट image का हमारा यहाँ पे ये फाइल अपलोड का ऑप्शन मिला है, राइट। तो यहाँ पे जैसे हम क्लिक करते हैं आपको दिखना चालू हो जाएगा कि देखिए यहाँ पे कुछ फोल्डर्स हैं, कुछ फाइल्स हैं, एक्सेल फाइल है, ये एक्सेल का रहा, ये वगैरह, इसके अंदर कोड्स का है, जे एस है, सी एस एस है। तो ऐसे ऐसे फाइल्स दिखना शुरू हो गए हैं, राइट। तो हमको सिर्फ चाहिए image का, सही है। तो उसके हिसाब से हमें सिर्फ image का चाहिए, इसका png का, jpg का अब वैलिडेट कर सकते हैं। तो उसके लिए तो गाइस हम लोग जैसे यहाँ पे देख रहे हैं अपना कोड हम लोगों ने बना के रखा है, तो यहाँ HTML attribute का वैलिडेशन के लिए। तो गाइस यहाँ पे आपको तीन मेथड में मिलता है, या तो इस मेथड में यूज़ करिए, या तो इस मेथड में यूज़ करिए, या तो सभी इमेजेस कॉल करने के लिए इस मेथड में यूज़ कर लिया जाएगा, ठीक है। तो इस, उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ, स्टूडेंट image पे पेस्ट हो गया, और इसका ये मतलब हो गया कि ओनली image टाइप का ही इमेजेस दिखाएगा जब हम लोग इनपुट बॉक्स क्लिक करते हैं। इसको रिलोड किया एंड यहाँ पे क्लिक करते ही मुझे देखिए तो यहाँ पे ऐसे मिलना शुरू हो जाएंगे। डाउनलोड्स में चलता हूँ, आपको कोई टाइप का फाइल नहीं दिखेगा, ओनली सिर्फ image टाइप का फाइल दिखेगा, एक्सेल वगैरह कुछ नहीं रहेगा, ठीक है। तो मेन मुद्दा अभी ये तो यूज़ कर लिया हम लोगों ने वैलिडेशन के लिए। तो अभी अगर कोई होशियार बंदा है वो इंस्पेक्ट करके आपका फाइल अपलोड कर देगा। जैसे कि अभी इंस्पेक्ट करके मैं उसका नेम एट्रीब्यूट निकाल, आई मीन ये एट्रीब्यूट निकाल देता हूँ एक्सेप्ट image वाला। देखिए यहाँ पे निकाल दिया, सेट हो गया। अभी आपको मल्टीपल दूसरा फाइल्स दिखना शुरू हो जाएंगे। जैसे कि आप डाउनलोड्स में जाइए, आपको देखना, देखिए एक्सेल पीडीएफ सब दिखना शुरू हो गया है, राइट। और अपलोड करते टाइम वो एरर तो आ ही जाएगा क्योंकि सिर्फ हमें image वैलिडेट करना है। तो सिर्फ ये चीज़ आके यूज़र इंटरेक्शन के लिए होता है। कंट्रोल आर कर लीजिए, फिर से आ गया यहाँ पे, ठीक है। तो ये यूज़र इंटरेक्शन के लिए आप रख सकते हो कि यूज़र कंफ्यूज ना हो, सिर्फ image ही ले सके वो, इसके लिए हम लोग ये यूज़ करते हैं। बाकी रहा कोडिंग पे, जैसे ही सबमिट करोगे आप तो कोड में जाना है, कोड में चेक करना है कि ओनली image है या क्या है करके।
तो ये हमारा सबमिट बटन है, यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो कोड डॉट पी एच पी पे जा रहे हैं। तो चलिए कोड डॉट पी एच पी पे चलते हैं। तो ये रहा हमारा code dot P H P file, ठीक है। तो यहाँ पे हमें कंडीशन लिखने हैं कि jpg है, png है, jpge है, ठीक है। तो उसके लिए गाइस मैंने ऑलरेडी कोड करके रख लिया है, तो उसको हम लोग कॉपी कर लेते हैं। तो ये रहा अपना कोड, कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट कर लिया मैंने। अभी पहले बताता हूँ, पहले एक वेरिएबल बनाया, उसमें जो कि लिस्ट ऑफ एक्सटेंशंस मैंने रख लिया है और उसको बोल दिया अलाउड एक्सटेंशंस, जैसे J P G I F, P N G, J P G, J P E G. तो ये चार एक्सटेंशंस मेरे को ही स्टोर ही करना है, नहीं तो उसके अलावा कुछ नहीं, ठीक है। तो सिंपल में ये हमारा स्टूडेंट इमेज जो कि फाइल नेम था और ये वेरिएबल में स्टोर कर लिया फाइल नेम, ठीक है, यहाँ पे फाइल नेम। अब इसमें जो फाइल नेम में जो आ रहा है आपका पाथ का डॉट एक्सटेंशन वाला क्या है, तो उसको इस help P H P I mean path info function से यूज़ करके आप उसका एक्सटेंशन निकाल सकते हो इस फाइल नेम का, ठीक है। जैसे कि फाउंडर डॉट जे पी जी हो गया तो डॉट जे पी जी वाला एक्सटेंशन बाहर आ जाएगा, यहाँ पे फाइल एक्सटेंशन में आ जाएगा। फिर उसके बाद इन अरे फंक्शन यूज़ करके आप फाइल एक्सटेंशन को चेक कर सकते हैं कि उस अरे में डेटा है कि नहीं उस टाइप का। अगर नहीं है तो एल्स में आ जाएगा, ठीक है। अगर वैसा कुछ नहीं है तो बोल देगा you are allowed with only J P G, J P N G वगैरह वगैरह, J P E G and G I F, ठीक है। तो इस टाइप का फिर उसके बाद ये चला जाएगा, राइट। तो यहाँ सेट हो गया। और ये एल्स कंडीशन में जो है ये अपना ये पार्ट आके इसको कट करके यहाँ पे लास्ट में हमें पेस्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे पेस्ट कर दिए और इसको थोड़ा सा आगे कर लेते हैं, सही है। तो गाइस अभी क्या करते हैं, अभी जैसे ये सेव करते हैं और इसको टेस्ट किया जाए पहले, ठीक है। तो गाइस अभी हम लोग कुछ और इमेज अपलोड करेंगे, तो यहाँ पे हमें टेस्ट करने के लिए ये चीज़ निकालना पड़ेगा, एक्सेप्ट इमेज वाला। इसको निकाल दिया मैंने, यहाँ पे सेव किया और वापस पेज को रिलोड कर लिया। रिलोड करने के बाद लेट्स सी अदर फाइल्स आते हैं, ये बार बार इसी पे चला जाए, ओके। तो यहाँ पे स्क्रॉल डाउन किया, ये रहा मेरा कुछ पीडीएफ फाइल। यहाँ पे इसको क्लिक किया मैंने और इसको अपलोड करता हूँ। ओपन किया और यहाँ पे कुछ डेटा डाल देते हैं टेस्टिंग के कारण। अभी डेटाबेस में सेव नहीं होगा, ठीक है। तो इसको सबमिट किया मैंने, देखिए you are allowed with only J P G, P N G, J P E G and G I F images, ठीक है। सो वैसे हम लोग करेक्ट से सब कुछ वर्क कर गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग अपने डेटाबेस में भी चेक कर लेते हैं। PHP ट्यूटोरियल्स हमारा डेटाबेस था और उसमें स्टूडेंट टेबल नेम था।
उसमें जाके देखते हैं कोई डेटा एडेड है कि नहीं। तो यहाँ पे कोई डेटा ऐड नहीं हुआ है जो कि हम लोगों ने स्टोर किया है, ठीक है। तो यहाँ पे एक और टेस्ट कर लेते हैं जो कि सिर्फ इमेज ही एक्सेप्ट करना है। अभी तो हम लोग पीडीएफ चेक किए, अभी मैं एक्सेल अपलोड करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक किया, सबमिट किया, यहाँ पे देख सकते हो आप you are not, you are allowed only with ये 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 एक्सटेंशन के साथ, दैट्स इट। सो गाइस हम लोग इस वीडियो में कवर कर चुके हैं कि कैसे इसको आ, सेव किया जाए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, पहले यहाँ पे एक और रिकॉर्ड इंसर्ट कर लेते हैं। इसलिए यहाँ पे जो भी फ़ोन नंबर है वगैरह वगैरह डाल दीजिए और एक इमेज ले लेता हूँ। यहाँ पे इमेज ले लेते हैं एक सिंपल सा, चलिए इसका ही ले लेते हैं। यहाँ पे लगा दीजिए, इसका नाम कुछ कुमारी करके रख लीजिए और इसको सेव करते हैं। पी jpg है तो इसको सेव होना चाहिए। Save image stored successfully, cool. तो इमेज स्टोर भी हो गया है। एंड यहाँ पे आप स्टूडेंट टेबल में चेक करते हैं, रिकॉर्ड यहाँ पे इंसर्टेड रहेगा, नाइस। और अपने जो फोल्डर में है मूव कर रहे थे वो पाथ भी कॉल हो गया है, नाइस। सो गाइस इस वीडियो में हम लोग कवर कर चुके हैं कि कैसे वैलिडेट करें सिर्फ इमेजेस के लिए, ठीक है। अगर आपके पास कुछ और एक्सटेंशंस है तो आप यहाँ पे जस्ट ऐड ऑन कर देना है, दैट्स इट। तो यहाँ पे कुछ ज़्यादा कंडीशन नहीं लगेगा, ये नहीं लगेगा। तो ये सबसे ईजीएस्ट मेथड है चेक करने के लिए एंड, uh, मतलब फास्ट भी है। Okay so guys, thank you for watching this video. Please subscribe, like and share and continue with next video जो कि हमारा इमेज फेचिंग का काम होगा इन index dot P H P में। तो यहाँ पे हम लोग अपना टेबल वेबल बना के फेच करते हैं image. So thank you once again.